Hello friends, welcome back to PG classes making way through shortcuts. तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हम लोग फिजिक्स कर रहे थे। लेक्चर वन हम लोगों ने कंप्लीट करा था, जिसमें हमने क्या किया था, बेसिक ऑफ Electric Current, मतलब Electric Current आपको पता है कहाँ से स्टार्ट होता है, उसका बेसिक चार्ज से। तो वहाँ से हमने स्टार्ट किया था, चार्ज के बारे में पढ़ा था, चार्ज कैसे आता है बॉडी में, ठीक है, चार्ज कैसे प्रोड्यूस किया जाता है, चार्ज की प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, किस सरफेस पे चार्ज ज़्यादा होता है, कहाँ पे कम होता है, ठीक है, ये चीज़ें हमने कंप्लीट करी थी। उसके बारे में थोड़ा सा मैंने आपको करंट के बारे में भी वहाँ पे बताया था। तो आज क्या पढ़ेंगे हम लोग, आज हम चैप्टर जो है ये वाला कंप्लीट करेंगे, आपका जो मेंशनड है JKSSB में वो कंप्लीट करेंगे आज। Electric Current जो चैप्टर मेंशन है विद MCQs, जो कि काफ़ी सारे आप देख रहे हो यहाँ पे काफ़ी सारे previous year exams में आए हुए हैं ये चीज़ें, ठीक है। तो ये हम लोग पढ़ेंगे। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें, ठीक है। हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कैसे, कल हमने चार्ज पढ़ा था, ठीक है। तो आज हम करते हैं स्टार्ट एक टॉपिक से, क्या है, क्वांटाइजेशन ऑफ Electric चार्ज, ठीक है। Quantization of Electric charge, sir इतना बड़ा क्या लिखा है आपने, ठीक है, इसको छोड़ दो, इसको भूल जाओ। क्वांटाइजेशन ऑफ Electric चार्ज क्या है, क्वांटाइजेशन क्या बोलता है कि चार्ज जो है Q equal to integral multiple of charge on electron, ठीक है, Q equal to integral multiple of charge on electron. अब प्लस माइनस सर क्यों लगाया आपने यहाँ पे, क्योंकि अगर तो प्रोटॉन होगा तो यहाँ पे पॉजिटिव साइन होगा, अगर इलेक्ट्रॉन होगा तो क्या होगा, नेगेटिव साइन होगा। मतलब ये है कि जैसे एटम्स जो है, जैसे एक बॉडी जो है वो एटम्स से बनी होती है, वैसी एक चार्ज जो है वो स्मॉल यूनिट ऑफ चार्जेस से बना होता है, ठीक है। वो एन क्या है, वही है नंबर ऑफ एन को क्या बोलते हैं, N is an integer. N जो है वो फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, एन इज एन इंटीजर है, याद रखना। अब पूछा जाए अगर आपको कि वन कूलम चार्ज किसके बराबर होता है, जो कि पूछा जाता है, वन कूलम चार्ज नहीं सॉरी, एक कूलम चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये पूछा जाता है। मतलब n equal to number of electrons हैं कि एक कूलम चार्ज में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब आपको फार्मूला पता चल गया कि क्या होता है, Q equal to N E। तो यहाँ से आप एन निकाल सकते हो, N equal to Q by E। तो Q क्या बोला उसने, वन कूलम चार्ज में, तो Q आ जाएगा वन, और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज आपको पता है कितना होता है, one point six into ten raise to power minus nineteen. तो अगर आप ये करोगे तो आपका आएगा six point two five into ten raise to power eighteen. और ये आपका एमसीक्यू में पूछा जाता है, ये चीज़ आपकी पूछा, पूछी जाती है कि एक इलेक्ट्रॉन, एक, एक कूलम ऑफ चार्ज में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, कितने होते हैं, six point two five into ten raise to power eighteen, ठीक है। यही था सिर्फ quantization of Electric charge. Next चलते हैं आगे। अब देखो, कल मैंने आपको ये नहीं बताया था, करंट की डायरेक्शन के बारे में नहीं बताया था, करंट फ्लो कैसे करती है वो चीज़ें नहीं बताई थी, ठीक है। तो आज हम लोग क्या करेंगे, वो चीज़ें पहले पढ़ते हैं, ध्यान से समझते हैं करंट फ्लो करती कैसे है, ठीक है। तो फिर हम आगे बढ़ेंगे और उसकी डायरेक्शन क्या होती है। कल मैंने आपको बैटरी के बारे में बताया था, बैटरी क्या करती है, बैटरी इलेक्ट्रॉन प्रोड्यूस नहीं करती, बैटरी क्या करती है, एक फोर्स प्रोवाइड करती है ताकि इलेक्ट्रॉन्स मूव कर सकें, ठीक है, अब ये पॉजिटिव बैटरी को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, देखो ये अगर एक हो तो इसको सेल बोलते हैं हम लोग, यही अगर हमने ज़्यादा कर लगा दी हो एक साथ तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, बैटरी। लेकिन हम लोग इस एक से भी बैटरी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो जो पॉज-, जो बड़ी वाली साइड होती है उसको बोलते हैं पॉजिटिव, जो छोटी वाली होती है उसको क्या बोलते हैं, नेगेटिव। तो मतलब ये जो बड़ी वाली साइड है यहाँ पे, ये इसको क्या बोलेंगे, पॉजिटिव, और छोटी वाली को नेगेटिव। अब पॉजिटिव साइड जो है आप देख रहे हो ये मटेरियल है कोई, ठीक है, आपको पता है इसमें क्या होंगे, इसमें प्रोटॉन्स भी होंगे, मतलब इसमें पॉजिटिव चार्ज भी होगा, इसमें नेगेटिव चार्ज भी होगा, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज और ये, ये, अ, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव भी होगा इसमें। अब ये नेगेटिव जो है ये किस एंड से कनेक्टेड है, इस एंड से कनेक्टेड है। तो मतलब आपको पता है कि अनलाइक, अ, लाइक चार्जेस जो हैं वो रिपेल करते हैं, लाइक चार्जेस रिपेल। तो नेगेटिव यहाँ पे नेगेटिव है, तो जो भी नेगेटिव चार्जेस होंगे वो ये वाला नेगेटिव इसको धक्का देगा, तो नेगेटिव सारे कहाँ चले जाएंगे, इस तरफ आने की कोशिश करेंगे, ठीक है, समझ रहे हो बात को। यहाँ पे नेगेटिव है तो नेगेटिव जो है वो इस तरफ आने की कोशिश करेंगे, ठीक है, लेकिन पॉजिटिव जो है, पॉजिटिव किस तरफ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे पॉजिटिव है तो जो यहाँ पे अंदर पॉजिटिव होंगे वो इस तरफ मूव करने की कोशिश करेंगे। क्यों सर इस तरफ क्यों करने की, अ, मूव करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेंगे, तो जब यहाँ से पॉजिटिव होगा चार्ज तो जो अंदर पॉजिटिव होंगे वो इस तरफ मूव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मतलब क्या होगा, नेगेटिव इस तरफ मूव करेंगे, तो मतलब नेगेटिव कहाँ से फ्लो करेंगे, ऐसे, ठीक है। तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो, अ, इलेक्ट्रॉन्स के हम फ्लो बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ से होता है, नेगेटिव से पॉजिटिव, ठीक है। देखा आपने, यहाँ से, क्योंकि यह नेगेटिव था, यहाँ से इलेक्ट्रॉन कहाँ गए, इस तरफ पॉजिटिव वाली साइड, तो क्या बोलेंगे हम, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो क्या है, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं नेगेटिव टू पॉजिटिव। सिमिलरली जो प्रोटॉन्स होते हैं वो कहाँ फ्लो करते हैं, वो करते हैं पॉजिटिव से नेगेटिव, ठीक है। अब हमारी डायरेक्शन ऑफ करंट क्या होती है सर, कभी-कभी क्या होता है उन्होंने बोला होता है फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो है उसकी डायरेक्शन होती है, कभी-कभी बोला होता है opposite to the flow of, uh, protons जो होता है या होल्स जिसको बोलते हैं उसकी डायरेक्शन होती है, तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि उसकी डायरेक्शन है क्या, ठीक है। तो डायरेक्शन क्या होती है, डायरेक्शन होती है करंट की, करंट की डायरेक्शन क्या होती है, opposite to the flow of electrons, ठीक है, opposite to the flow of electrons. जहां इलेक्ट्रॉन्स जा रहे हैं उसके अपोजिट जाएगी क्या, करंट। और जहां प्रोटॉन्स जा रहे हैं, जिसको हम होल्स भी बोलते हैं, जहां प्रोटॉन्स जा रहे हैं उसी तरफ जाएगी करंट। ये जो है कन्वेंशनल डायरेक्शन ऑफ करंट हम इसको बोलते हैं। जिस तरफ होल्स होंगे या जिस तरफ प्रोटॉन्स होंगे उसी तरफ करंट होगी, या फिर अगर इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन दी है उसकी उल्टी डायरेक्शन जो होगी वो होगी करंट की डायरेक्शन, ठीक है। I hope आपको अब, अब ये चीज़ समझ आ गई हो करंट की डायरेक्शन किस तरफ है, कैसे है। अगर नहीं समझ आता आपको तो आप सिंपली एक बैटरी लगाओ, वहां से आपको पता चल जाएगा कि पॉजिटिव किस तरफ जाएंगे, नेगेटिव किस तरफ जाएंगे, तो करंट किस तरफ जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है, अब आ गया करंट की मैंने डायरेक्शन बता दिया आपको, करंट फ्लो कैसे करती है वो मैंने बता दिया। अब है क्या करंट, अब बड़ी, बड़े लोग क्या बोलते हैं सर, फ्लो ऑफ चार्ज को क्या है, फ्लो ऑफ चार्ज क्या है, करंट है, या flow of charge through any cross section, किसी भी एरिया से जब चार्ज फ्लो करता है उसको क्या बोलते हैं, करंट। लेकिन वो अधूरी डेफिनेशन है, गलत डेफिनेशन है, मत लिख के आना कहीं, मत बताना किसी को। टाइम रेट ऑफ फ्लो, मतलब टाइम के साथ जब चार्ज फ्लो करता है उसको क्या बोलते हैं, करंट।
ठीक है। इसीलिए क्या होगा वो D Q by D T, मतलब change of charge, rate of change of charge और टाइम के साथ, rate of change of time, ठीक है। अगर फ्लो यूनिफॉर्म होगा, मतलब अगर चार्ज चेंज नहीं हो रहा है, फ्लो जो है चार्ज का वो यूनिफॉर्म है, इसका मतलब चेंज नहीं हो रहा, मतलब जो डी हमने लिखा है, डी मतलब चेंज, जब चेंज नहीं हो रहा तो सिंपली हम लिख सकते हैं क्यू बाई टी, जो हमने यहाँ पे लिखा है क्यू बाई टी सिंपली, ठीक है। उसके बाद आते हैं इसके यूनिट्स। अब इसके यूनिट्स क्या होते हैं, यूनिट्स ध्यान से देखना क्योंकि यूनिट्स जो हैं ये पूछे जाएंगे आपको एग्जाम्स में, ठीक है। मैं श्योरिटी ले रहा हूँ, यूनिट्स जो है आपको पूछे जा सकते हैं। और आपको कंफ्यूज कैसे करेंगे कि यूनिट्स क्या होता है इसका, एसआई यूनिट होता है इसका एम्पेयर, और सीजीएस यूनिट क्या होता है इसका ईएमयू, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक यूनिट, और इसको क्या बोलते हैं बायोट या फिर बीआई या फिर एब कूलम, ए बी कूलम भी इसको बोलते हैं। और one A B coulomb one by ten biot है, लेकिन इसको आप याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको यूनिट याद रखने हैं, एम्पेयर, ईएमयू, बायोट या फिर इसको ए बी कूलम भी बोला जाता है, ठीक है, समझ गए। अब ये मैंने आपको बता दिया कि अगर होल्स की डायरेक्शन या प्रोटॉन की डायरेक्शन जिस तरफ होगी उसी तरफ करंट की डायरेक्शन होगी, और इलेक्ट्रॉन्स की डायरेक्शन जिस तरफ होगी, ठीक है, उससे अपोजिट जो होगी हमारी करंट की डायरेक्शन होगी, ठीक है। और क्या होता है, net charge in a current carrying conductor is zero. अब net charge in a current carrying conductor zero क्यों होता है, क्योंकि एक तरफ पॉजिटिव चार्ज मूव कर रहा होता है, एक तरफ नेगेटिव चार्ज मूव कर रहा होता है, तो आपस में क्या है वो बैलेंस कर जाते हैं, तो इसीलिए क्या बोलते हैं हम net charge in a current carrying conductor जो है वो जीरो होता है, ठीक है। एक तरफ से पॉजिटिव आपका नेगेटिव आपका ऐसे आ रहा है, एक तरफ से आपका निकल रहा है बाहर, तो जितना आ रहा है उतना ही बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो इसके हम इसलिए हम क्या बोलते हैं कि the net charge in a current carrying conductor is zero. ये आपका एमसीक्यू पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। नेक्स्ट आता है रेजिस्टेंस, ठीक है। रेजिस्टेंस मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था क्या होता है। रेजिस्टेंस क्या करता है, जैसे ही करंट फ्लो करती है रेजिस्टेंस उसको रोकता है, ठीक है। जैसे ही करंट फ्लो करती है तो रेजिस्टेंस क्या करता है, उसको रोकता है, ठीक है। अब आपको ये चीज़ें याद नहीं रखनी है, आपको सिर्फ ये एक्सप्रेशन याद रखना है, R equal to R naught one plus alpha T, ठीक है। अब होता क्या, आर टी क्या होता है, आर टी होता है कि अगर हमें किसी टेम्परेचर पे रेजिस्टेंस निकालना हो, सपोज हमें जीरो डिग्री पे रेजिस्टेंस दिया हुआ है कुछ, सपोज टू दिया हुआ है हमें जीरो डिग्री पे रेजिस्टेंस, टू ओम रेजिस्टेंस का यूनिट होता है ओम, ठीक है, टू ओम दिया है, हमें निकालना है, सपोज हमें निकालना है किस पे, हमें टेम्परेचर थ्री जैसे 200 डिग्री सेल्सियस पे हमें निकालना है, तो हम क्या करेंगे, ये हमें दिया हुआ है इसकी वैल्यू, अल्फा भी हमें दिया हुआ। अल्फा क्या होता है कि टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, कि टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस कैसे डिपेंड करता है, कैसे बढ़ता है, कैसे लीनियरली बढ़ता है या फिर नॉन लीनियरली बढ़ता है, डिक्रीज होता है, इंक्रीज होता है, वो वो क्या बताता है अल्फा। अल्फा भी हमें दिया हुआ, टेम्परेचर हमें दिया है, वन प्लस अल्फा टी करना है, ये इनिशियल वैल्यू भी हमें दी है, और हम टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे रेजिस्टेंस की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि होता क्या है, अगर आपने अब ज़्यादा रेजिस्टेंस मेजर करोगे उसके लिए ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट, आपको बड़ा इंस्ट्रूमेंट चाहिए, आप छोटा रेजिस्टेंस मेजर कर लेते हो, उसके बाद आप क्या करते हो, अगर आपको बड़े टेम्परेचर पे देखना है तो उसी को आप कन्वर्ट कर सकते हो बड़े टेम्परेचर पे, ठीक है, ज़्यादा टेम्परेचर पे। तो आपको ये एक्सप्रेशन याद रखना है, R T equal to R naught into one plus alpha T, ठीक है। और अल्फा को क्या बोलते हैं, टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है। अब ये क्या है सर, ये भी यही एक्सप्रेशन है, लेकिन ये टर्म जो होती है ये काफ़ी ज़्यादा छोटी होती है, इसीलिए हम इस टर्म को निगलेक्ट कर देते हैं, इसीलिए ये जो आता है आपका एक्सप्रेशन यही बन के आता है।
नेक्स्ट है आपका, अब अल्फा सर आपने बता तो दिया टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, अब ये बताता क्या है, अब अल्फा क्या बताता है, अल्फा आपको बताता है पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो। अगर अल्फा की वैल्यू पॉजिटिव होगी मतलब जो रेजिस्टेंस है वो टेम्परेचर के साथ इंक्रीज कर रहा है, मतलब टेम्परेचर अगर इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस जो है वो भी इंक्रीज करेगा आपका, ठीक है। तो क्या बोला मैंने, अगर तो अल्फा पॉजिटिव होगा मतलब टेम्परेचर इंक्रीज करने के साथ रेजिस्टेंस भी क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है। और वो किस में होता है, मेटल्स में। क्या होता है कि टेम्परेचर इंक्रीज करेगा जब, तो जो, अ, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो मेटल में, वो क्या करते हैं, वाइब्रेट करना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है, वो वाइब्रेट करने लगते हैं, और जब वाइब्रेट करने लगते हैं तो उनका फ्लो जो होता है वो रुक जाता है, वो फ्लो नहीं कर पाते हैं। इसीलिए इसका मतलब ये हुआ, फ्लो नहीं कर पाते हैं का मतलब क्या हुआ कि उसका रेजिस्टेंस इंक्रीज हो गया। तो मतलब टेम्परेचर राइज के साथ रेजिस्टेंस इंक्रीज हो जाता है किस केस में, मेटल्स के केस में, इसीलिए इसका टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है, पॉजिटिव। अगर जीरो हो मतलब उस पर डिपेंड नहीं करता टेम्परेचर रेजिस्टेंस पे, वो किसके केस में होता है, सॉलिड नॉन मेटल्स के केस में। अगर नेगेटिव हो मतलब टेम्परेचर के साथ रेजिस्टेंस क्या है, डिक्रीज करेगा, मतलब टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस डिक्रीज करेगा। तभी जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो ज़्यादा टेम्परेचर पे थोड़ी सी कंडक्ट करते हैं, थोड़ा सा करंट कंडक्ट करते हैं हाई टेम्परेचर पे, लो टेम्परेचर पे नहीं करते। लो टेम्परेचर पे semiconductor as a insulator behave करते हैं और हाई टेम्परेचर पे कंडक्टर। क्यों हाई टेम्परेचर पे कंडक्टर? क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो रेजिस्टेंस डिक्रीज करेगा। क्यों? क्योंकि इसका टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है, नेगेटिव, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपको याद रखनी है, ये भी आपको पूछ सकते हैं एज ए एमसीक्यू। नेक्स्ट आते हैं हम लोग रेजिस्टिविटी पे। तो रेजिस्टिविटी मैंने आपको कल बताया था, रेजिस्टिविटी क्या होती है। रेजिस्टिविटी होती है कि, अ, किसी मटेरियल की कितनी पावर है कि वो करंट के फ्लो को रोक सकता है, ठीक है। किसी मटेरियल की कितनी पावर है कि वो करंट के फ्लो को रोक सकता है, उसको क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी। कल मैंने आपको रेजिस्टेंस का फार्मूला बताया था, R equal to rho L by A. यही रो जो है वो होता है रेजिस्टिविटी। अगर लेंथ इक्वल टू वन होगा, एरिया भी इक्वल टू वन होगा, तो रेजिस्टेंस किसके बराबर हो जाएगा, रेजिस्टिविटी के बराबर। अगर रेजिस्टिविटी ज़्यादा होगी रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, रेजिस्टिविटी कम होगी तो रेजिस्टेंस कम होगा, ठीक है। समझ रहे हो बात को। अब देखो इसका आपको ये याद नहीं रखना, ये याद नहीं रखना, सिर्फ आप इतना याद रखो कि इसका यूनिट क्या होता है, एसआई यूनिट। इसका एसआई यूनिट होता है ओम इंटू मीटर। क्यों? क्योंकि इसका क्या है, सॉरी कहाँ गया, हाँ, इस SI unit is ohm into metre. Resistivity का यूनिट क्या होता है, ओम इंटू मीटर। अब यहाँ से निकाल सकते हो, रेजिस्टेंस का यूनिट आपको पता है ओम, रेजिस्टिविटी का आप निकाल सकते हो ओम इंटू एरिया। एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर, और लेंथ का यूनिट क्या होता है, मीटर। तो मीटर मीटर कट गया तो क्या हो गया, ओम मीटर, इसका हो गया रेजिस्टिविटी का यूनिट। ये याद नहीं रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको पूछा जाता है एग्जाम में कि रेजिस्टिविटी है वो, वो होती है independent of shape and size of a body. मतलब रेजिस्टिविटी जो है वो डिपेंड नहीं करती उसकी लेंथ पे मटेरियल की या एरिया पे। आपको क्वेश्चन आएगा आगे, मैं बताऊंगा कैसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना इस पॉइंट को, ठीक है। नेक्स्ट आता है डिफरेंट सब्सटेंसेज की डिफरेंट रेजिस्टिविटी होगी।
ठीक है, जैसे सिल्वर की जो है रेजिस्टिविटी जो है वो मिनिमम होती है, फ्यूज्ड क्वार्ट्ज जो है उसकी रेजिस्टिविटी मैक्सिमम होती है। इसकी वैल्यू तो नहीं पूछी जाएगी, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि इंसुलेटर की सबसे ज़्यादा होती है रेजिस्टिविटी और मतलब इसका रेजिस्टेंस सबसे ज़्यादा होगा, इसीलिए इंसुलेटर जो है रेजिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब करंट फ्लो नहीं करती है। फिर एलॉय, उसमें हम थोड़ी सी इंप्योरिटीज ऐड करते हैं इंसुलेटर में तो थोड़ा सा कंडक्ट करना स्टार्ट कर जाता है। उसके बाद सेमी कंडक्टर मतलब आधा कंडक्टर, ठीक है, उसके बाद और ज़्यादा फ्लो करती है करंट तो मतलब उसकी रेजिस्टिविटी और ज़्यादा कम होगी थोड़ी। अब कंडक्टर्स की सबसे कम हो गई क्योंकि कंडक्टर्स में करंट फ्लो करती है, मतलब रेजिस्टेंस कम है, मतलब रेजिस्टिविटी कम है, ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट आता है आपका जो मटेरियल यूज़ होते हैं कहाँ पे, जैसे इलेक्ट्रिक बल्ब है उसमें कौन सा मटेरियल यूज़ होता है, उसमें टंगस्टन यूज़ होता है जिसकी रेजिस्टिविटी हाई होती है, <clears throat> सॉरी रेजिस्टेंस हाई होती है उसकी, और हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है ताकि जल ना जाए जल्दी से, ठीक है। नेक्स्ट आता है हीटिंग डिवाइसेस में कौन कौन सा मटेरियल यूज़ होता है। हीटिंग डिवाइसेस जैसे हीटर होते हैं, जैसे गीज़र होता है, इसमें हम बोल सकते हैं इसमें कौन सा लोड होता है, जैसे कल मैंने बताया था आपको लोड के बारे में, ठीक है। लोड कितने प्रकार का होता है, रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस, लेकिन हमने रेजिस्टेंस ही बोला था। तो जो भी हीटिंग एलिमेंट होता है उसमें लगभग रेजिस्टिव लोड होता है। रेजिस्टिव लोड कहीं भी होगा मतलब वो हीट देगा, जैसे हीटर्स में होता है, गीजर्स में होता है, जो कॉइल लगी होती है हीटर, जो पुराने हीटर आते थे वो कौन सा क्या बोलते हैं उसको, रजिस्टर, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, रेजिस्टिव एलिमेंट होता है। और किससे बना होता है वो, नाइक्रोम वायर से बना होता है जिसकी हाई रेजिस्टिविटी होती है, मतलब रेजिस्टेंस हाई होती है उसकी, ठीक है, और हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है ताकि जल्दी से जल ना जाए, ये पूछा जा सकता है आपको। उसके बाद फ्यूज़ वायर आ जाती है। फ्यूज़ वायर किससे बनी होती है, टिन लेड एलॉय से, 63% टिन होता है, 37% उसमें लेड होता है, और इसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है। अब लो मेल्टिंग पॉइंट क्यों होता है इसका, लो मेल्टिंग पॉइंट इसलिए होता है ताकि अगर ज़्यादा करंट फ्लो कर जाए कभी, आपको पता है फ्यूज़ लगा होता है ना आपके बोर्ड में, अगर ज़्यादा करंट फ्लो कर जाए तो फ्यूज़ उड़ जाता है पहले। फ्यूज़ क्यों पहले उड़ता है, क्योंकि उसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, वो जल्दी से मेल्ट कर जाता है, उसकी वायर जो अंदर लगी होती है वो मेल्ट कर जाती है। जब वो मेल्ट कर जाती है बीच में से आपका सर्किट क्या होता है वो ब्रेक हो जाता है। और कल मैंने आपको बताया था जब सर्किट ब्रेक हो जाता है क्लोज्ड पाथ नहीं रहता, चार्ज आपका फ्लो नहीं करेगा, जब चार्ज फ्लो कर नहीं करेगा तो करंट फ्लो नहीं करेगी, तो आपकी, आपका बाकी जलता नहीं है कुछ भी उससे, तो फ्यूज़ पहले डाउन हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। आपने पढ़ा होगा गैल्वेनोमीटर, एमीटर, वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर जब हम वोल्टेज पढ़ेंगे तो मैं बताऊंगा आपको। पहले आपका एमीटर और गैल्वेनोमीटर। बड़े बच्चों को यहाँ पे क्या कंफ्यूजन होता है, गैल्वेनोमीटर क्या करता है, मेजर करता है करंट को। गैल्वेनोमीटर मेजर नहीं करता, it does not measure current. ये क्या करता है, डिटेक्ट करता है सिर्फ स्मॉल करंट को, ठीक है। ये सिर्फ एक डिटेक्ट करता है स्मॉल करंट को, मेजर नहीं करता। और इसका ये सिंबल होता है, बाकी छोड़ो जो भी लिखा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्या आता है, एमीटर, ठीक है। जैसे ये बना हुआ आपका एमीटर। एमीटर क्या करता है, एमीटर होता है जो कि करंट को मेजर करता है, ना कि गैल्वेनोमीटर। तो अब याद रखना एमीटर क्या है, एमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जो करंट को मेजर करता है, लेकिन गैल्वेनोमीटर क्या है, स्मॉल करंट को डिटेक्ट करता है कि इसमें करंट प्रेजेंट है या नहीं है, बस।
नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चंस पे आ जाते हैं, ठीक है। अब ओम्स लॉ पे आगे सबसे पहले ओम्स लॉ का क्वेश्चन है तो आपको ओम्स लॉ थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। ओम्स लॉ क्या होता है कि अगर हमारी फिजिकल कंडीशंस जो है वो चेंज ना हो, फिजिकल कंडीशन मतलब जो कंडक्टर हम ले रहे हैं उसका लेंथ जो है वो सेम रहे, वो चेंज ना हो, टेम्परेचर अगर चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, और कोई उसमें हम स्ट्रेस वगैरह नहीं डाल रहे कोई मटेरियल पे, तो उस केस में, ठीक है, अगर फिजिकल कंडीशन चेंज हो रही है तो उस केस में ओम्स लॉ वैलिड नहीं है, उस ला उस केस में नहीं बोलेंगे हम लोग ओम्स लॉ की स्टेटमेंट। लेकिन अगर ये कंडीशन वैलिड है, लाइक टेम्परेचर सेम रह रहा है, लेंथ सेम है, एरिया सेम है, मटीरियल मतलब मटीरियल के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं कर रहे हम, उस केस में क्या होता है, current is directly proportional to voltage, इसी को बोलते हैं ओम्स लॉ, ठीक है। और जब ये प्रोपोर्शनलिटी साइन हम हटाते हैं तो क्या आता है, ठीक है, क्या आता है, V equal to I into R, ठीक है। प्रोपोर्शनल की जगह हम क्या लाते हैं, आर को ले आते हैं, जिसको बोलते हैं रेजिस्टेंस, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं, ओम्स लॉ इज वैलिड। अब आई क्यूब तो है नहीं, ठीक है, आई स्क्वायर भी नहीं है, ठीक है। अब बोल रहा है relationship between V and I is not unique, ठीक है, लेकिन वी और आई में एक यूनिक रिलेशनशिप होता है in case of Ohm's law, ठीक है। लीनियर रिलेशनशिप होता है तो मतलब ये भी नहीं हो सकता, लीनियर आपको दिख गया यहाँ पे, ये आंसर होगा। अब ये क्या है, the relationship between V and I depends on sign of V versus the same absolute value of V. ये मैं आपको जब वोल्टेज पढ़ाऊंगा उस केस में मैं आपको बताऊंगा कैसा वोल्टेज का साइन से क्या होता है, चेंज होता है, कैसे होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the resistivity of a wire, ठीक है। अब मेरे को ये आप लोग बताओगे कि रेजिस्टिविटी ऑफ वायर लेंथ के साथ इंक्रीज करेगी या क्रॉस सेक्शन के साथ डिक्रीज करेगी या लेंथ के साथ डिक्रीज करेगी, क्रॉस सेक्शन के साथ इंक्रीज करेगी या कुछ भी नहीं होगा। सर रेजिस्टिविटी है तो आप निकालना शुरू हो जाओगे, R equal to rho L by A होता है, तो यहाँ से हम लोग रो निकाल लेते हैं। लेकिन मैंने पीछे ही पढ़ाया रेजिस्टिविटी जो है वो लेंथ और एरिया पे डिपेंड नहीं करती है, साइज और शेप पे डिपेंड नहीं करती है, तो इसका होगा none of the above. Next है Ohm's law is true. Ohm's law किसके लिए ट्रू होता है? एक तो आ गया कंडक्टर्स, मेटेलिक कंडक्टर्स और लो टेम्परेचर पे। लो टेम्परेचर पे क्यों? क्योंकि अगर आप टेम्परेचर बड़ा ज़्यादा हाई ले जाओगे, टेम्परेचर हाई हो जाएगा, उस केस में क्या होता है, वी और आई का जो ग्राफ होता है वो लीनियर नहीं होता, ठीक है। टेम्परेचर जब हाई हो जाएगा, आपको पता है रेजिस्टेंस टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, तो जब टेम्परेचर बड़ा ज़्यादा हाई होएगा, रेजिस्टेंस बड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो उस केस में वी और आई का जो ग्राफ होता है वो लीनियर नहीं बन पाता, तो मतलब ओम्स लॉ उस केस में वैलिड नहीं होगा। तो किस केस में वैलिड होगा? सिर्फ for metallic conductors at low temperature पे। ये MCQs जो है ये सारे previous year MCQs हैं, तो ये पूछे जा सकते हैं आपको। नेक्स्ट क्या है आपका, which of the following statement is correct. इसमें से कौन सी करेक्ट है? लिक्विड ओबेज ओम्स लॉ। अब लिक्विड जो है वो एक ये एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चन है, ये क्या है कि लिक्विड पार्शियली ओबे करते हैं ओम्स लॉ को, मतलब इसका वी और आई का जो ग्राफ होता है वो पूरा लीनियर नहीं होता। लीनियर मतलब ऐसे नहीं होता पूरा, ठीक है, थोड़ा सा थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा या फिर थोड़ा सा आगे पीछे होगा, पूरा लीनियर नहीं होगा, तो इसीलिए हम बोलते हैं कि इसको पार्शियली ये ओबे करता है ओम्स लॉ को, ठीक है। नेक्स्ट आता है मेटल्स हैव, मेटल्स की रेजिस्टिविटी क्या होती है? कम, ज़्यादा, लो, हाई या जीरो या इनफाइनाइट। अब देखो मेटल्स आपको पता है, मेटल्स की रेजिस्टिविटी, रेजिस्टिविटी जीरो का मतलब क्या होता है?
रेजिस्टिविटी जीरो मतलब रेजिस्टेंस जीरो, रेजिस्टेंस जीरो मतलब बहुत ही ज़्यादा हाई करंट, ठीक है। तो हम लोग जीरो और इनफाइनाइट तो लेके चलते ही नहीं है केस में, बहुत ज़्यादा हाई करंट और बहुत ज़्यादा लो करंट का केस नहीं होता, थोड़ी ना थोड़ी करंट होती ही है और ये केस हम लोग नहीं लेके चलते। अब आता है हाई रेजिस्टिव और लो रेजिस्टिविटी केस में। अब देखो अगर हाई रेजिस्टिविटी होगी मतलब रेजिस्टेंस बड़ा ज़्यादा हाई होगा, हाई रेजिस्टेंस होगा, हाई रेजिस्टेंस होगा मतलब करंट बड़ी ज़्यादा लो होगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है, करंट आपकी बड़ी ज़्यादा लो नहीं होती है, करंट फ्लो करती है मेटल्स में, तो इसका मतलब आपकी लो रेजिस्टिविटी होगी। लो रेजिस्टिविटी मतलब लो रेजिस्टेंस होगा, जब लो रेजिस्टेंस होगा तो आपकी करंट फ्लो करेगी। जीरो रेजिस्टिविटी के केस में ऐसा है कि जीरो रेजिस्टिविटी मतलब बिल्कुल ही जीरो और रेजिस्टेंस भी क्या हो जाएगा उस केस में जीरो, तो वो क्या हो जाता है वो सुपर कंडक्टर, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था, तो वो केस नहीं है यहाँ पे, तो क्या होगा इसका मेटल्स हैव लो रेजिस्टिविटी। ये सारे question previous year question previous year में आए, ये देखो ये तो JkCET में आया हुआ है, ठीक है, तो ध्यान से चीज़ें पढ़ना, यहीं से उठा के वो डालते हैं चीज़ें और कहीं से नहीं डालते, अपने से नहीं डालते हैं वो। नेक्स्ट आता है the length of the wire is double, अगर लेंथ डबल कर देंगे तो कंडक्टेंस क्या होगा। अब मैंने आपको रेजिस्टेंस बताया ना, तो कंडक्टेंस क्या होता है अपोजिट ऑफ रेजिस्टेंस, ठीक है, कंडक्टेंस क्या होता है अपोजिट ऑफ रेजिस्टेंस। तो अगर रेजिस्टेंस जो है वो डबल हो जाएगा तो कंडक्टेंस क्या हो जाएगा वन बाई टू, क्योंकि रेजिस्टेंस क्या हो गया डबल, तो कंडक्टेंस क्या हो जाएगा हाफ, तो कंडक्टेंस क्या हो जाएगा हाफ। नेक्स्ट आपके कुछ ग्राफिकल क्वेश्चन जो कि आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। Which of the adjoining graphs represent ohmic resistance. अब इसमें से रेजिस्टेंस वाला ग्राफ किसका है आपको पता है, ये सारे वी और आई के ग्राफ है, मतलब ये सारा ओम्स लॉ है। अब ओम्स लॉ आपको पता है लीनियर रिलेशनशिप होता है, ये लीनियर नहीं है, ये लीनियर नहीं है, ये लीनियर नहीं है, ये लीनियर है, मतलब इसका ए पार्ट होगा। नेक्स्ट क्या है, इसमें से नेगेटिव रेजिस्टेंस कौन से पार्ट में आ रहा है। नेगेटिव रेजिस्टेंस का क्या मतलब है कि अगर करंट इंक्रीज कर रही है तो वोल्टेज डिक्रीज कर रही हो, या फिर वोल्टेज इंक्रीज कर रही है या तो करंट डिक्रीज कर रही हो, ठीक है, उसका क्या मतलब हो गया नेगेटिव रेजिस्टेंस है। तो आप यहाँ देखो वोल्टेज क्या है इस केस में, ए बी के केस में वोल्टेज बढ़ रही है ए से बी और करंट भी ए से बी बढ़ रही है। नेक्स्ट बी सी के केस में क्या है, वोल्टेज बढ़ रही है तो करंट भी क्या है बढ़ रही है, लेकिन सी से डी के केस में क्या हो रहा है, वोल्टेज तो बढ़ रही है, आगे जा रहे हैं हम सी से डी, लेकिन करंट क्या हो रही है डिक्रीज हो रही है, तो मतलब सी से डी वाला जो केस है वो क्या है नेगेटिव रेजिस्टेंस का, तो सी पार्ट जो हो गया वो हो गया नेगेटिव रेजिस्टेंस। नेक्स्ट इस केस में भी क्या देखना है आपको, रेजिस्टेंस किस केस में नेगेटिव है। जब हम ए से बी जा रहे हैं, ए से बी जा रहे हैं तो क्या हो रहा है, यहाँ पे पॉइंट वाइज पूछा है उसने, पॉइंट पे पूछा है, तो ए पॉइंट पे क्या है आपका, सॉरी ए पॉइंट पे क्या है आपका करंट और वोल्टेज में। अब बी पॉइंट देखो पहले, ठीक है, अब बी पॉइंट में क्या है, करंट क्या है, यहाँ पे वोल्टेज जो है ए से बी जाने पे वोल्टेज क्या कर रही है, वोल्टेज आपकी बढ़ रही है, लेकिन करंट क्या हो रही है आपकी डिक्रीज हो रही है, ठीक है, तो इसका मतलब जो बी पॉइंट है आपका उस पर नेगेटिव रेजिस्टेंस होगा। अगर आप देखो बी से सी, तो बी से सी जब आप जा रहे हो वोल्टेज बढ़ रही है लेकिन करंट भी बढ़ रही है, तो मतलब सी पॉइंट ऐसा नहीं है कि वहाँ पे नेगेटिव रेजिस्टेंस हो। या फिर आप बी से ए जा रहे हो जब, तो आप देखो करंट वोल्टेज जो है वो सॉरी ए से जब बी आ रहे हो, तो ए से जब आप बी आ रहे हो तो आप क्या देख रहे हो कि करंट जो है वो डिक्रीज हो रही है, लेकिन वोल्टेज जो है वो तो बढ़ ही रही है, ठीक है। तो और बी से सी जब जाओ तो क्या देख रहे हो आप कि वोल्टेज भी बढ़ रही है और करंट भी बढ़ रही है। मतलब यहाँ पे बीच में कहीं ऐसा पॉइंट है एक जिसकी वजह से गड़बड़ हो रही है, क्योंकि यहाँ पे जो है, यहाँ पे वोल्टेज बढ़ रही है, करंट डिक्रीज हो रही है, तो मतलब यहाँ पे आके कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है कि आपका रेजिस्टेंस जो है वो नेगेटिव शो कर रहा है। रेजिस्टेंस नेगेटिव का क्या मतलब, मतलब हो गया कि करंट अगर बढ़ रही है, ठीक है, तो वोल्टेज क्या हो, कम हो। अगर आपको ये ऐसे दिया होता ए बी बी सी, तो आपको ए बी लगा के आना था, क्योंकि इस केस में, इस पूरे लाइन के केस में क्या हो रहा है कि करंट डिक्रीज हो रही है और वोल्टेज इंक्रीज हो रही है, लेकिन आपको पॉइंट वाइज पॉइंट दे दिया है तो इसका क्या आंसर आ जाएगा आपका, बी पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो यही आपके क्वेश्चन थे, ऐसे ही क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। ध्यान से चीज़ें पढ़ना, ध्यान से अच्छे तरह पढ़ना, ठीक है। अगर आपको पसंद आ रही है चीज़ें, अच्छा लग रहा है, अब इससे बेहतर आपको नहीं पढ़ाएगा कोई भी, मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर से बेहतर आपको करंट का कोई नहीं समझा सकता। और अच्छे तरीके से क्वेश्चन जो है समझना, कंसेप्ट समझना, कोई चीज़ नहीं समझ आ रही होगी आप कमेंट करके बताना, मैं दोबारा से वो चीज़ समझा दूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो का वेट करना और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना लेक्चर को, ठीक है। Thank you. एक क्वेश्चन आपका रह गया था, इस क्वेश्चन को अभी छोड़ो, ये पढ़ाया नहीं, एक क्वेश्चन आपका रह गया था, ये भी कर लेते हैं। क्या है, there are two metallic spheres of same radius but one is solid and other is hollow, then solid sphere can be given more charge, hollow sphere में ज़्यादा चार्ज होगा या दोनों में इक्वल होगा। कल मैंने आपको पढ़ाया था charge always resides on the surface of the conductor, एक हॉलो है एक भरा हुआ है, ठीक है, दोनों को हमने चार्ज दिया, चार्ज हमेशा कहाँ पे आ जाता है, सरफेस पे आ जाता है, ठीक है। तो डिपेंड नहीं करता कि वो हॉलो होगा या फिर वो भरा हुआ होगा, चार्ज दोनों पे क्या होगा, सेम होगा। तो मतलब they can be charge equally, और उसमें मैक्सिमम चार्ज होगा, इक्वल चार्ज होगा दोनों पे, क्योंकि चार्ज जो है वो बाहर आ जाता है, ठीक है। तो यही है आपका, thank you.